आओ बच्चों, आज तुम्हें मानव जीवन की मूल आवश्यकता भोजन के बारे में बताएँ। ये हम सभी जानते हैं कि संसार के सभी चेतन प्राणी भोजन करते हैं। भोजन किसी ना किसी रूप में हम लोग वृक्षों से या पेड़ पौधों से ही प्राप्त करते हैं। तो जब हम लोग कोई चीज पौधों से लेते हैं तो उसके लिए उसको उगाना भी पड़ता है। तो पौधों को उगाने के लिए या फसल को उगाने के लिए एक सही शब्द प्रयोग किया जाता है जिसे कृषि कहते हैं। मिट्टी की जुताई गुड़ाई करके बीज बीज बोकर फसलें उगाना कृषि कहलाता है। जब मिट्टी को हम लोग खेती के लिए तैयार करते हैं तो सबसे पहले हम उसको जुताई करते हैं, उसमें खाद इत्यादि देते हैं, बीज बोते हैं, तब उसमें हम लोग फसल उगाते हैं जिससे हमको भोजन प्राप्त होता है। संसार के लगभग एक चौथाई भाग केवल कृषि योग्य है, जबकि कृषि को विश्व का मुख्य और सबसे मान्य व्यवसाय माना गया है। विश्व की लगभग दो तिहाई जनसंख्या खेती के काम में ही लगी हुई है। खेती के अलग-अलग तरीके हैं। अब तरीकों के आधार पर खेती को हम लोगों ने दो भागों में बांटा है। एक होती है nirvah krshi, एक होती है व्यापारिक कृषि। nirvah krshi का अर्थ होता है कि जो एक स्थान विशेष के लोगों के द्वारा की जाती है अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। इसमें ज्यादातर पारंपरिक खेती ही होती है, मतलब जो सदियों से चली आ रही है। nirvah krshi के अंतर्गत चलवासी, पशुचारण, स्थानांतरित और gahan krshi आती है। पशुचारण कृषि के अंतर्गत हम लोग लेते हैं जो पशु पालने वाले लोग एक स्थान पर रुककर अपने पशुओं के आधार पर खेती करते हैं, पशुओं की आवश्यकता के अनुसार, और वो वहां पर पशुओं का चारा उगाते हैं और उसी से अपने लिए भी भोजन प्राप्त करते हैं। स्थानांतरित कृषि विश्व के कुछ ऐसे भागों में होती है जहां पर अन्य कोई चीजें नहीं उगती, जैसे कि हम लोग अफ्रीका के कुछ भागों को ले लें, भारत के कुछ हिस्से में ले लें और कुछ प्रायद्वीपीय भागों में जहां पर लोग आकर खेती करते हैं। कुछ दिन तक तो मिट्टी खेती के योग्य रहती है और उसके अनुपजाऊ हो जाने पर वे लोग दूसरी जगह पर जाकर बस जाते हैं। तीसरा तरीका gahan krshi कहलाता है। gahan krshi का अर्थ है एक ही स्थान पर रुककर अच्छे बीज, अच्छे खाद, रसायन, इन सब का प्रयोग करके अधिक से अधिक चीजों को उगाना, उसे gahan krshi कहते हैं। इस प्रकार खेती के तरीकों के आधार पर हम कृषि को दो भागों में बांटते हैं। एक है nirvah krshi, एक है व्यापारिक कृषि। अब व्यापारिक कृषि के का उद्देश्य मुख्यतः उन फ़सलों को उगाना है जिनकी बाज़ार में बिक्री होती है। अर्थात व्यापारिक कृषि का अर्थ है बाज़ार, मुख्यतः फ़सलों को बाज़ार में बेचने के लिए उगाना है। व्यापारिक कृषियों के अंतर्गत मुख्य रूप से चाय, kapas, coffee, ganna इत्यादि आते हैं। इन्हीं, अब इन्हीं कृषि के तरीकों के आधार पर जो फ़सलें उगाई जाती हैं उनको भी हम लोग ध्यान में रखते हैं। इन फ़सलों को दो तरह से बांटा जा सकता है। एक आता है खाद्य फ़सलें और दूसरी व्यापारिक फ़सलें। जैसा कि नाम से है कि खाद्य फ़सलें तो हमारी nirvah krshi के अंतर्गत आएँगी। खाद्य फ़सलों में वे सभी फ़सलें हैं जिनको कि हम खाने के लिए या उपभोग के लिए करते हैं, जैसे सभी प्रकार के अनाज, चावल, गेहूँ, दाल, सभी प्रकार के तिलहन तिलहन होते हैं, आप लोग जानते होंगे, सरसों है, तिल है, अलसी है, जैतून है, ये सब तिलहन कहलाते हैं। और इसके अलावा कुछ पेय पदार्थ जैसे चाय और coffee आदि आते हैं। इन्हीं में फलों का उत्पादन भी खाद्य पदार्थों में आता है। सबसे पहले अगर हम लोग खाद्य फ़सलों में लें तो चावल मुख्य माना जाता है। भारत कहा जाता है कि सबसे पहले चावल की खेती करने वाला देश था। लगभग पचास हज़ार साल पहले से भारत में चावल की खेती होती आ रही है और फिर यहीं से ये अन्य देशों में जैसे इंडोनेशिया, म्यांमार, चीन, जापान आदि स्थानों पर गया। चावल माना जाता है कि केवल ऐसी फ़सल है जो कि श्रम प्रधान फ़सल है, अर्थात इसमें खेती के लिए ज़मीन तैयार करने से लेकर फ़सल की कटाई तक का सारा काम जो है वो मानव श्रम के द्वारा ही किया जाता है। और उसके अतिरिक्त इसका जो प्रयोग है, इसमें भूसी का प्रयोग, जो इसका छिलका होता है उसका प्रयोग कहीं पर तेल निकालने के लिए भी होता है और कहीं कहीं इसको पशु के चारे के रूप में भी प्रयोग करते हैं। भारत में नदियों के डेल्टा में मुख्य रूप से चावल उगाया जाता है। दूसरी मुख्य खाद्य फ़सल है गेहूँ। गेहूँ यूँ तो भारत का भी प्रमुख फ़सल है, लेकिन ये कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया की भी मुख्य फ़सल है और वहाँ पर तो इसको मुख्य व्यापारिक फ़सल के रूप में माना जाता है। भारत में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के कुछ भाग गेहूँ मुख्य रूप से उगाता है। इसके अलावा यदि हम आगे देखते हैं अन्य अनाज जिसमें आता है मक्का। भारत में तो केवल हम पीली मक्का के बारे में जानते हैं, जबकि कनाडा और ऑस्ट्रेलिया जैसी जगहों पे अन्य रंगों की जैसे लाल, काली और भूरी रंग की मक्का भी उगाई जाती है, जिसका कुछ भागों में तो जेवर के रूप में भी स्त्रियाँ प्रयोग करती हैं। अब मक्का के केवल एक खाद्य फ़सल ही नहीं है, इसका जो अनाज होता है वो तो हम लोग उपभोग करते हैं, लेकिन इसके पौधे का अतिरिक्त हिस्सा पशुओं के चारे के रूप में प्रयोग किया जाता है।
इसके बाजरा, ज्वार, रागी आदि अन्य कुछ खाद्य फ़सलें हैं जिनको कि अनाज तो मनुष्यों के लिए, लेकिन अतिरिक्त भाग जो है वो पशु के चारे के लिए प्रयोग किया जाता है। और इसमें कुछ विश्व के कुछ भागों ने तो विशिष्टीकरण भी कर लिया है, मतलब मुख्य रूप से वो इन्हीं फ़सलों को उगाते हैं। अब आते हैं हमारे पेय पदार्थ। पेय पदार्थों के रूप में तो तुम जानते हो कि चाय सबसे ज़्यादा लोगों में प्रिय है, लोग सभी लोग पीते हैं, सब इसके बारे में जानते हैं। क्या तुम जानते हो चीन में विश्व में चाय सबसे पहले पीनी शुरू की गई थी। भारत में ये सर्वाधिक आसाम में पहाड़ों की ढालों पर उगाई जाती है। चाय एक पौधे से मिलती है, उसकी पत्तियों को मशीनों द्वारा चाय के रूप में तैयार किया जाता है, जिसको हम लोग पूरे विश्व में एक पेय पदार्थ के रूप के में जानते हैं और सभी लोग इसको अमीर गरीब बराबर रूप से प्रयोग करते हैं। दूसरा मुख्य पेय पदार्थ है coffee. coffee विश्व की दो तिहाई जनसंख्या प्रयोग करती है। इस प्रकार हमारे मुख्य खाद्य फ़सलें और पेय पदार्थ जो है nirvah krshi के अंतर्गत आते हैं। kapas, जूट, चाय और coffee ये हमारी प्रमुख व्यापारिक फ़सलें हैं। kapas एक मुख्य रेशा प्रदान करने वाली फ़सल है जो हमारे जीवन के लिए दूसरी मूल आवश्यकता वस्त्र प्रदान करती है। भारत में उगाई जाने वाली kapas संसार के अनेकों देशों में कपड़ा तैयार करने के लिए कच्चे माल के रूप में भेजी जाती है। किसी भी देश की अर्थव्यवस्था वहाँ की कृषि पर ही निर्भर करती है। इस प्रकार kapas, जूट, coffee और चाय तो मुख्य व्यापारिक फ़सल ही है। और coffee पता है कौन से भागों में पैदा होता है? मुख्यतः ये ब्राज़ील, कोलंबिया और आइवरी कोस्ट के कुछ भागों में पाया जाता है, यहीं पर ये पैदा किया होता है। अब हम अगर भारत के परिवेश में देखें तो कृषि भारत का प्रमुख व्यवसाय है। कहा जाता है कि भारत की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से कृषि पर निर्भर है। अगर कोई देश खाने के मामले में, भोजन के मामले में आत्मनिर्भर होगा, तभी वह देश पूरी तरह से विकास करेगा।